Welcome दोस्तों, आज अपने पास में है Vivo V29 5G और Vivo की V series specially camera के लिए, डिस्प्ले के लिए, डिजाइन के लिए बेस्ट मानी जाती है। और V series के अंदर Vivo हर बार कुछ ना कुछ नया इनोवेशन करता है। वैसे देखा जाए तो इस स्मार्टफोन ने 30 से चालीस हजार रुपए के बजट में आने वाले स्मार्टफोन सभी का रिकॉर्ड तोड़ दिया है फर्स्ट डे सेल के अंदर। इसमें आपको स्मार्ट ऑरा लाइट मिलती है और ये इंडिया का पहला स्मार्टफोन है जो थ्री डी पार्टिकल डिजाइन के साथ में आता है। इस स्मार्टफोन में आपको तीन कलर मिलते हैं। पहला है अपने पास में majestic red है, जिसके अंदर कलर चेंजिंग टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है। यूवी लाइट और सनलाइट से कलर वगैरह चेंज करके डिजाइन बना सकते हो। दूसरा आता है हिमालय ब्लू, जिसमें थ्री डी पार्टिकल टेक्नोलॉजी मिलती है, जिसके बैक में आपको हिमालय से इंस्पायर होकर डिजाइन मिलती है हिमालय की। जैसे ही आप उसको मूव करते हो तो आपको माउंटेन हिलते हुए नजर आएंगे। और एक आता है सिंपल ब्लैक, स्पेस ब्लैक, तीनों ही कलर मजेदार है। और सबसे ज्यादा मजेदार चीज इसमें मिलती है स्मार्ट ऑरा लाइट, जिसमें आप कलर चेंजिंग टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलती है। स्मार्टफोन काफी ज्यादा स्लिम है, इसका वेट है 186 ग्राम, 7.46 एम एम इसकी थिकनेस है। वैसे देखा जाए तो हाथ में पकड़ने में तो काफी ज्यादा कंफर्टेबल फील होता है। बैक साइड के अंदर आपको रियर में तीन कैमरा सेंसर मिलते हैं, दो दो फ्लैश लाइट मिलती है और जो स्मार्ट ऑरा लाइट है उसमें फोर एलईडी मिलती है। जो पिछली सीरीज थी वी ट्वेंटी सेवन उससे भी 36% ब्राइटनेस है जो आपको ज्यादा देखने को मिलेगी इस स्मार्ट ऑरा लाइट के अंदर। वैसे देखा जाए तो स्मार्टफोन तो डिजाइन के मामले में काफी मजेदार है। राइट साइड के अंदर वॉल्यूम डाउन अप की एंड लॉक बटन मिलता है। नीचे की साइड में speaker, type C, USB point, mic hole और सिम कार्ड स्लॉट मिलता है। इसमें आप है जो दो डुअल सिम डाल सकते हो। मेमोरी कार्ड एक्सपेंडेबल करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। लेफ्ट साइड के अंदर बिल्कुल सिंपल मिलेगा, ऊपर की साइड में मैक्रो नॉइस कैंसिलेशन। अब इसमें आपको कमी देखने को मिलती है वो है सिंगल स्पीकर के साथ में आता है। भाई इस प्राइस सेगमेंट के अंदर तो आपको लगभग सभी स्मार्टफोन में डुअल स्पीकर मिल जाता है। वैसे हमने इसका स्पीकर टेस्ट किया तो काफी ज्यादा लाउड फील होता है, जैसे एक बार आप भी ट्राई कर सकते हो। तो ओवरऑल स्पीकर के अंदर आपको सिंगल स्पीकर जरूर मिलता है, लेकिन जो सिंगल वाला भी है वो सही तरीके से काफी लाउड हद तक है जो काम कर जाएगा। स्मार्टफोन के बॉक्स एसेसरीज की बात करें तो इसके अंदर आपको ट्रांसपेरेंट कवर मिल जाता है मोबाइल की सेफ्टी के लिए। 80 वोल्ट चार्जर एडेप्टर मिलता है, type A to type C data cable, SIM ejector tool, कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह, और इसमें आपको एयरफोन देखने को नहीं मिलेगा। स्मार्टफोन के अंदर कितने भी मजेदार फीचर्स हो लेकिन डिस्प्ले अच्छी नहीं है तो ओवरऑल कहीं पर भी मजा नहीं आएगा। लेकिन इसमें आपको 6.78 इंच की थ्री डी कर्व्ड 1.5 के एमुलेट डिस्प्ले मिलती है, जिसमें 120 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश रेट है। मैंने इसको चलाकर देखा, बिल्कुल मक्खन की तरह चलती है। और इसमें आपको 1300 नीट्स ब्राइटनेस पीक लेवल मिलता है। एक चीज मैंने काफी सही देखी है, ये फ्लिकिंग वगैरह नहीं करती है, क्योंकि इसकी डिस्प्ले में आपको एंटी ब्लू मिलता है हार्डवेयर के थ्रू। जैसे कि आप अगर नाइट में मोबाइल को यूज करते हो तो आपकी आंखों के लिए हानिकारक नहीं होगा काफी हद तक है।
H D R ten plus का सपोर्ट मिल जाता है। तो यहाँ पर नेटफ्लिक्स वगैरह जो भी अगर आप वीडियोग्राफी देखते हो तो ओवरऑल काफी हद तक कलर्स वगैरह काफी अच्छे देखने को मिलते हैं। ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी बेस्ट है। वी सीरीज स्पेशली कैमरा के लिए जानी जाती है और कैमरा में हर बार कुछ ना कुछ नया ऐड करती है। इसमें आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा विथ OIS और GN5 का सेंसर मिलता है और 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel bokeh camera. Front के अंदर आपको 50 मेगापिक्सल का आई ऑटो फोकस सेल्फी कैमरा मिलता है।
इस स्मार्टफोन में फ्रंट और रियर दोनों कैमरा में 4K 30 FPS में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे और दोनों ही कैमरा में बोखे मोड मिल जाता है। तो, तो ये वीडियो हम सेल्फी कैमरा से बोखे मोड में रिकॉर्ड कर रहे हैं, जहां पर आपको कुछ इस तरीके से क्वालिटी मिल जाएगी और रियली गाइज एजेस वगैरह अच्छी तरीके से डिटेक्ट करता है और स्टेबिलिटी भी सही मिल जाती है। रियर कैमरा से हमने बोखे मोड के अंदर रिकॉर्ड किया, जैसे ये सब्जेक्ट आता है तो बैकग्राउंड के अंदर जो भी पेड़ पौधे हैं उनके अंदर आपको ओवल शेप की डिज़ाइन मिलती है और काफ़ी हद तक है जो फोकसिंग वगैरह है और एजेस वगैरह बोखे मोड को सही तरीके से कंट्रोल करता है। तो बोखे मोड तो अच्छा है। इसके बाद में पोर्ट्रेट कैमरा की बात करते हैं, जहां पर अपर्चर के ऊपर क्लिक करके बोखे मोड को कस्टमाइज करते हो कर सकते हो। इसके अलावा स्टाइल के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे इफेक्ट मिलते हैं। वेडिंग स्टाइल पोर्ट्रेट, जिसके ऊपर दोबारा क्लिक करने से आपको अलग-अलग इफेक्ट मिलेंगे। और ये मेरा वाला फेवरेट, जैसे कि एक बार फिर से स्टाइल के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको लो लाइट पोर्ट्रेट मोड का भी ऑप्शन मिल जाता है, वेडिंग स्टाइल पोर्ट्रेट, जिनके ऊपर आपको क्लिक करने पर काफ़ी सारे कलर्स वगैरह और इफेक्ट वगैरह चेंजिंग का ऑप्शन मिलता है। तो हमने इन काफ़ी इफेक्ट के अंदर फोटो क्लिक की, जहां पर मैं आपको डिटेल बताता हूं। फोटो क्लिक करने के बाद में कुछ देर बाद में आपको वेट करना होगा, फिर कस्टमाइज कर देता है। और ओवरऑल क्वालिटी वाइज आप खुद देख सकते हो, पोर्ट्रेट मोड में तो भाई कमाल की फोटोज आ जाती है, जिसमें स्किन टोन वगैरह। लेकिन सबसे मज़ेदार चीज़ बैकग्राउंड में जो भी ब्लर है, बोखे मोड है, उसको काफ़ी हद तक डिज़ाइन और ये लो लाइट फोटो के अंदर क्लिक की, ये वेडिंग स्टाइल पोर्ट्रेट, सभी में पोर्ट्रेट मोड में तो कमाल का ऑप्शन मिल जाता है। और जो ये सारे मोड्स आपको रियर कैमरा में मिलते हैं वो ही आपको फ्रंट कैमरा में भी मिल जाते हैं। तो दोस्तों आपको इस स्मार्टफोन का कैमरा कैसा लगा? ओवरऑल मुझे तो काफी गुड लगा है, जिसमें बोके वीडियो मिल जाता है, फोर के थर्टी एफ पी एस में फ्रंट और रियर दोनों कैमरा से शूट कर सकते हो। प्रोसेसर इस स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन सेवन सेवन एट जी का प्रोसेसर मिलता है, जो सिक्स नैनोमीटर की चिपसेट के साथ में बेस्ट है। लेकिन V29 से पहले V27 आया था, उसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन टू डबल जीरो का प्रोसेसर था, जो कि फोर नैनोमीटर की चिपसेट के साथ में बेस्ट था।
और दोनों ही स्मार्टफोन के एन टू टू स्कोर की बात करें तो V29 से ज्यादा आपको V27 में देखने को मिला, उसमें लगभग 6 लाख प्लस कुछ एन टू टू स्कोर देखने को मिलता था, लेकिन इसमें आपको 5 लाख प्लस ही देखने को मिलेगा। तो अगर V27 के मुकाबले प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपको V29 में लो क्वालिटी देखने को मिलेगी कुछ हद तक है, लेकिन ओवरऑल स्मार्टफोन है, अगर आपको ज्यादा हाई लेवल की गेमिंग वगैरह नहीं करनी है तो इस प्राइस सेगमेंट के अंदर इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हो, जिसमें आपको कैमरा, डिस्प्ले वगैरह सब कुछ ओवरऑल अच्छी चाहिए। और एक चीज इसमें सही है, इसमें आपको बीसी बायोनिक कूलिंग सिस्टम मिलता है। अगर आप गेमिंग वगैरह करते हो तो आपको, आपने देखा होगा गर्मी के अंदर हीटिंग वगैरह का ज्यादा इश्यू होता है, लेकिन ऐसा इस स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलेगा। और ये स्मार्टफोन एट वन ट्वेंटी एट और ट्वेल्व टू फिफ्टी सिक्स दो वेरिएंट के अंदर आता है। तो एट जी बी रैम और ट्वेल्व जी बी रैम के अंदर आप इसमें एट जी बी रैम तक एक्सटेंड भी कर पाओगे, जिससे मल्टीटास्किंग ऐप्स वगैरह ज्यादा यूज करने में काफी ज्यादा आसानी होती है। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर प्रोसेसर है जो कुछ हद तक लो दिया है, अगर इससे और भी ज्यादा बेटर होता तो इस स्मार्टफोन के अंदर गेमिंग वगैरह और भी अच्छी की जा सकती थी। स्मार्टफोन काफी ज्यादा स्लिम है, तो इसमें आपको बैटरी मिलती है छियालीस सौ एमएच की, जो कि आती है 80 वोल्ट charger के साथ में। और इस स्मार्टफोन को 50 मिनट के अंदर 0 से 100 फुल परसेंट चार्ज कर देता है और 18 मिनट के अंदर 50% चार्ज कर देता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर 80 वोल्ट charger तो आपको सही मिल जाता है फास्ट चार्ज करने के लिए। तो गाइज फाइनल रिव्यू की बात करें तो ये स्मार्टफोन के अंदर आपको एक तो मजेदार चीज स्मार्ट ऑरा लाइट मिल जाती है, जो color change भी करती है और जिसमें आप अच्छी अच्छी फोटो क्लिक कर सकते हो। और इसका कैमरा तो मुझे काफी बेस्ट लगा है, जिसमें फ्रंट और रियर दोनों में बोके मोड में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे, फोर के थर्टी एफ पी एस में रिकॉर्ड कर सकते हो। और यहाँ पर आपको पोर्ट्रेट मोड के अंदर तो सबसे खास फोटो लेने का मौका मिल जाता है। और आप नॉर्मली एकदम बस गेमिंग ही करना चाहते हो तो आपके लिए ये स्मार्टफोन नहीं बना, क्योंकि इस प्राइस सेगमेंट के अंदर आपको और भी बेस्ट प्रोसेसर मिल जाता है अदर स्मार्टफोन के अंदर, लेकिन आपको कैमरा, डिस्प्ले, डिजाइन अच्छा चाहिए तो इसकी तरफ जा सकते हो। तो गाइज इसकी प्राइस है 33,000, जिसमें आपको एट वन ट्वेंटी एट बेस्ट वेरिएंट मिलता है। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसका फुल camera test करने वाले हैं, जहां पर कैमरा के फीचर्स, कैमरा की सेटिंग्स बताएंगे। तो चैनल को SUBSCRIBE कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट मजेदार वीडियो में। Bye bye.